अगर आपके पास एक Android TV है और आप उसके लिए air mouse खरीदना चाहते हैं या फिर अपने Android TV के लिए एक बैकअप remote चाहते हैं तो इस वीडियो में आप हमारे साथ बने रहिए। आज हम देखेंगे एक air mouse cum TV remote जो कि एक फुल फ्लैश टीवी remote है और इसके अंदर वो सारे बटन्स प्रेजेंट हैं जो आपको Android TV ऑपरेट करने के लिए चाहिए। गूगल प्ले स्टोर पर जो Android TV remote की ऐप है उसके अंदर कुछ बटन्स मिसिंग हैं, जैसे उसके अंदर पावर बटन नहीं है और मेन्यू बटन नहीं है, लेकिन इस remote के अंदर ये दोनों बटन्स प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और हम इसको VU Ultra 4K TV और वन प्लस टीवी के साथ चेक करेंगे। दोस्तों, हमारे चैनल के 5000 सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं और इसी खुशी में हम इस remote का Giveaway कर रहे हैं। तो Giveaway में पार्ट करने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमें Facebook, Twitter और Instagram पर फॉलो करना है। Giveaway वन वीक के लिए एक्टिव रहेगा और उसके बाद मैं Twitter पे विनर का अनाउंसमेंट करूंगा। दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Indian Tech Tube. तो दोस्तों, ये है एयर remote mouse का बॉक्स और इन सारी चीज़ों को हम इस remote के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। और ये है एयर remote mouse की स्पेसिफिकेशंस, आप इनको पॉज करके देख सकते हैं। तो चलिए हम इसको जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसका लुक एंड फील काफ़ी अच्छा है और इसके बटन्स का जो फील है वो भी काफ़ी अच्छा है। और इस बटन से हम air mouse को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। Remote का बिल्ड एकदम सॉलिड फील होता है। तो चलिए हम इसका बैटरी कंपार्टमेंट ओपन करते हैं और यहाँ पर एक डोंगल, इस डोंगल को हमें उस डिवाइस में लगाना है जिसको हमें इससे कंट्रोल करना है। तो चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या है। तो बॉक्स के अंदर एक यूजर मैनुअल और ये इंग्लिश और चाइनीज में है। तो इसी की हेल्प से हम देखेंगे इसका आईआर लर्निंग कैसे वर्क करता है। चलिए हम remote के अंदर बैटरीज डाल लेते हैं। बैटरीज इसके साथ में नहीं मिलती। जैसे ही हमने बैटरीज डाली हैं, इसके अंदर रेड लाइट ब्लिंक करने लगी है और ये अपने रिसीवर को सर्च करने लगा है। तो चलिए हम इसका रिसीवर VU Ultra 4K TV के अंदर लगा देते हैं और हम इसके पावर बटन को भी लर्न करवा देते हैं। तो हम इसको आईआर लर्निंग मोड में जाएंगे और टीवी के remote का पावर बटन प्रेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बटन पेयर हो चुका है। तो यहाँ पर air mouse वर्क कर रहा है। चलिए हम हॉटस्टार ओपन करते हैं। दोस्तों, air mouse मुझे उतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि air mouse से हम ये साइड वाली जो बार है इसको ओपन नहीं कर सकते। इसको ओपन करने के लिए हमें डी पैड का ही यूज करना है। और air mouse ऑन करने के बाद इस remote का बैक बटन वर्क नहीं करता। तो आपको अगर बैक करना है तो आपको air mouse ऑफ करना पड़ेगा। चलिए हम प्राइम वीडियोस ओपन करके देखते हैं कि प्राइम वीडियोस में ये कैसे परफॉर्म कर रहा है।
तो air mouse की हेल्प से हम नेविगेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मूवीज़ ओपन नहीं हो रही, जबकि डी पैड की हेल्प से हम मूवीज़ ओपन कर सकते हैं। तो air mouse की जो फंक्शनैलिटी है वो काफ़ी लिमिटेड है और आपको जहाँ पर माउस की ज़रूरत है आप सिर्फ वहीं पर यूज़ कर सकते हैं। तो हम बैक प्रेस करके प्राइम वीडियो से एग्जिट कर सकते हैं। चलिए हम चलते हैं लाइव टीवी के अंदर और हम देखते हैं कि हम मेन्यू एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों मेन्यू बटन प्रॉपरली वर्क कर रहा है और यहाँ पर आप मेन्यू का बटन प्रेस करके सेटिंग्स को ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर air mouse की हेल्प से आप इसमें नेविगेट भी कर सकते हैं, लेकिन air mouse ऑन रहेगा तो आप बैक नहीं कर सकते। ये काफ़ी लिमिटेशन है इसके अंदर। और लाइव टीवी से बाहर आने के लिए हमें होम बटन की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस remote के अंदर जो बैक बटन है उसको अगर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो वैसे होम बटन वर्क करता है, लेकिन V U Ultra four K TV के अंदर वैसे होम बटन वर्क नहीं कर रहा और इस टीवी के अंदर माइक वाला बटन भी काम नहीं कर रहा है। तो इस remote के थ्रू हम वॉइस असिस्टेंट भी यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन पावर बटन प्रॉपरली वर्क कर रहा है। चलिए हम इस remote को यूज़ करते हैं वन प्लस टीवी के अंदर। तो चलिए हम वन प्लस टीवी के अंदर लाइव टीवी के अंदर चलते हैं और यहाँ पर हम मेन्यू ओपन कर पा रहे हैं। तो मेन्यू का बटन सारे टीवीज में प्रॉपरली वर्क कर रहा है और अगर हम इस टीवी के अंदर बैक बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो वैसे होम बटन भी वर्क कर रहा है। चलिए इसको हम प्राइम वीडियोस में भी चेक करते हैं और यहाँ पर अगर हम बैक प्रेस करते हैं तो एग्जिट का ऑप्शन आता है और उसी बैक को हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो हम होम पे चले जाते हैं। तो वन प्लस टीवी के अंदर इसका होम प्रॉपरली वर्क कर रहा है और वन प्लस टीवी के अंदर माइक वाला बटन भी वर्क कर रहा है, यानी गूगल असिस्टेंट भी हम यूज कर सकते हैं। वन प्लस टीवी के अंदर ये परफेक्टली वर्क कर रहा है और वन प्लस टीवी यूजर्स इसको एज ए remote यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस air mouse को परचेज कर सकते हैं और अपने टीवी के साथ टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपके टीवी के साथ इसके सारे फंक्शंस वर्क नहीं करते हैं तो आप इसको रिटर्न कर सकते हैं। दोस्तों ये remote अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको परचेज करने के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपकी नोटिफिकेशन मिस ना हो।